हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, इसका ऑयल फिल्टर है। ऑयल फिल्टर को मैंने इसे लगा दिया है और इसे लगाने के बाद इसे अच्छी तरह से पुलर की मदद से इसे हम टाइट कर देंगे। तो फ्रेंड्स इसे जैसे हम टाइट करेंगे उसे इसे हम खोल भी खोल करके नया लगा देंगे। तो फ्रेंड्स ये मेरा ऑयल फिल्टर लगभग टाइट हो गया है, टाइट हो गया है मेरा ऑयल फिल्टर। तो फ्रेंड्स ये देखिए इंजन है BS/6 Auto का। तो इसके अंदर में जो ऑयल का क्वांटिटी है फ्रेंड्स, अढ़ाई लीटर ढाई लीटर ऑयल लगते हैं, टू पॉइंट फाइव लीटर ऑयल लगता है। और गियरबॉक्स के अंदर में जो है फ्रेंड्स एक लीटर ऑयल लगता है, यानी कि इसको सर्विसिंग करने के लिए साढ़े तीन लीटर आपके पास इंजन ऑयल होना चाहिए, ऑयल फिल्टर होना चाहिए। तो इसका डीजल फिल्टर तो बारह से पंद्रह हज़ार किलोमीटर चलने के बाद ही चेंज होता है। फर्स्ट सर्विसिंग में अगर चेंज हो गया तो फिर पंद्रह हज़ार चलने के बाद ही डीजल फिल्टर चेंज होता है, ऐसे तो बार बार नहीं होता है। लेकिन आप पाँच से सात हज़ार किलोमीटर के बाद आप इंजन ऑयल इसका सर्विस करा दें, चेंज करा दें। तो फ्रेंड्स अगर आप समय से अगर नहीं इसको सर्विस कराएंगे तो आपके इंजन के अंदर में जो पार्ट्स लगे हुए हैं, जो आपको पार्ट्स एक साल डेढ़ साल चलना चाहिए, वो सीधे आपको पाँच से छः महीना में ही ख़राब हो जाएंगे। तो आप कोशिश करें कि इसे टाइम से सर्विसिंग कराएं, क्योंकि फ्रेंड्स अगर ऑयल के अंदर में चिकनापन नहीं रहेगा तो इसे क्रैंक का बुश है, शेयर बेयरिंग है, रिंग ब्लॉक पिस्टन है, सब ख़राब होने का, पकड़ने का चांस हो जाता है। क्योंकि इसमें लोहा पार्ट्स है फ्रेंड्स, तो चिकनापन होना ऑयल के अंदर बहुत ज़रूरी है। तो आप समय से ऑयल सर्विस कराएं ताकि इंजन का लाइफ आपका दुगना हो जाए। तो समय से कराना बहुत ज़रूरी होता है। तो फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने इसमें इंजन ऑयल डाल दिया है और इसका मोबिल गेज के अंदर में दो दो पॉइंट होता है फ्रेंड्स, तो हमेशा आप ऊपर का पॉइंट तक ऑयल को रखें, क्योंकि ढाई लीटर आप डालेंगे तो बिल्कुल ऊपर का पॉइंट तक पहुंच जाएगा। तो गियर बॉक्स के अंदर में भी मैंने इस ऑयल को डाल करके मैंने गेज को लगा दिया है। तो फ्रेंड्स ऑयल सर्विसिंग के बारे में छोटी सी जानकारी थी। हमेशा जो है सो कि समय से आप इंजन ऑयल का सर्विसिंग कराएं, टाइम से कराएं, ताकि आपका इंजन का जो लाइफ है हमेशा बढ़ा रहे, दोगुना रहे। तो फ्रेंड्स यही छोटी सी जानकारी थी सर्विसिंग के बारे में। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।